इस तरीके का संज्ञान में आया था कि सोशल मीडिया में वीडियो जो है प्रसारित किया जा रहा है, जिसमें कि मेरा स्वयं का फोटो दिखाया गया है। इस प्रकरण को मैंने स्वयं देखा और ऐसा प्रतीत होता है कि कुछ आपराधिक तत्वों ने इस तरीके की साजिश करने की कोशिश की है जिससे व्यक्तिगत छवि को नुकसान पहुंचे। जनपद गौतम बुद्ध नगर में पिछले एक वर्ष में जो कार्रवाइयां हुई हैं संगठित अपराध के विरुद्ध, अपराधियों के विरुद्ध, और यहाँ पे कई प्रकार के जो नेक्सस थे, भ्रष्टाचार के जो नेक्सस थे, दलाली के जो नेक्सस थे, एक्सटॉर्शन के जो नेक्सस थे, इनके विरुद्ध जो कार्रवाई हुई है, इससे तिल मिला के हो सकता है कुछ आपराधिक तत्वों ने इस तरीके का करने की कोशिश की है। साथ ही साथ मैं यह भी बताना चाहूँगा, करीब एक डेढ़ महीने पहले माह नवंबर के करीब मेरे द्वारा जनपद गौतम बुद्ध नगर से संबंधित एवं अन्य कुछ और जगहों से संबंधित बड़ी संवेदनशील प्रकृति की प्रशासनिक रिपोर्ट माननीय मुख्यमंत्री कार्यालय भेजी गई थी, जिसमें कई लोगों के नाम थे और काफी संवेदनशील प्रकृति की वो रिपोर्ट्स थी। उन पे अभी जांच भी चल रही है। उससे भी तिल मिला के कुछ ये शरारती तत्वों द्वारा, आपराधिक तत्वों द्वारा इस तरीके की कोशिश की गई है। I T act के विभिन्न प्रोविजंस के अंतर्गत थाना सेक्टर बीस पे एफ I R पंजीकृत कराई जा रही है। जो भी इस घिनौनी हरकत के पीछे है उसकी जड़ तक जाएंगे और एक एक आदमी को गिरफ्तार करेंगे किसने इस तरीके के करने का कोशिश किया है। आई जी रेंज मेरठ महोदय से अनुरोध करके इसकी इन्वेस्टिगेशन जनपद गौतम बुद्ध नगर से अन्यत्र किसी जनपद में ट्रांसफर करने का अनुरोध भी किया जा रहा है, जिससे कि इसमें निष्पक्ष इन्वेस्टिगेशन हो और जो भी इसके आपराधिक कृत्य के पीछे है उसकी उसके विरुद्ध सख्त कार्रवाई हो।
सर, अभी तक कोई I D सामने आई कि किस तरीके के?
अब ये सब इन्वेस्टिगेशंस में क्लियर होगा, उसमें कोई I D सामने नहीं आई, लेकिन वीडियो को आप देखेंगे तो उस पर कुछ ऊपर वो है, कुछ लगा हुआ है, जिससे खुद ही जो है स्पष्ट हो रहा है कि वो मॉर्फ्ड एक वीडियो है और कहाँ से वो फॉरवर्ड हुई है, जहाँ जहाँ से भी वो वीडियो आई है उसके पूरा लिंक हम लोग एस्टेब्लिश करेंगे, कहाँ से फॉरवर्ड होके आई है, क्या उसका स्रोत है और उसमें जो है कार्रवाई होगी।
क्या माना जाए, एक गैंग है, एक गैंग है जो पर्टिकुलर इस
देखिए, इन्वेस्टिगेशन में सारी परतें खुलेंगी और सख्त कार्रवाई।
नहीं, आपने जो जांच रिपोर्ट जो सी एम को भेजी थी क्या थी, किस किस के खिलाफ भेजी थी?
देखिए, मैं पब्लिकली उसके बारे में नहीं कहूंगा, लेकिन सेंसिटिव इशूज थे।
उसमें कौन कौन लोग थे? क्या कोई अधिकारी था या कोई यहाँ से या
वो सेंसिटिव इशूज सेंसिटिव इश्यूज थे। मैं इतना जरूर कह सकता हूँ बहुत सारी चीजों से तिल मिला के इस तरीके का जो है कोशिश की गई है और सख्त कार्रवाई इसमें की गई है।
सर, इशू तो बता सकते हैं। ये जो नोएडा के बड़े गैंगस्टर।
उनसे संबंधित रिपोर्ट
हाँ,
अब इन्वेस्टिगेशन में सारी चीजें
नहीं, जो आपने रिपोर्ट
नहीं नहीं, आपने जो
इन्वेस्टिगेशन में क्लियर होगा,
भेजी थी जो बड़े गैंगस्टर से संबंधित
रिपोर्ट भेजी सर उसके बारे में हम पूछ रहे हैं।
उनमें काफी मुद्दों पे बात,
उसमें कौन कौन लोग हैं जो पुराने पत्रकार गिरफ्तार हुए हैं वो हैं, या फिर कुछ उसमें कुछ
उसमें कई कई लोगों के विरुद्ध उसमें है। जो आप इशू बता रहे हैं वो भी, वो मुद्दा भी है, जो आप बता रहे हैं वो मुद्दा भी, और भी उसमें कई
सर, इससे पहले भी लखनऊ और गाजियाबाद से भी गिरफ्तारी हुई थी, क्या अलग अलग शहरों से भी इस तरह की?
तार जुड़े जुड़े हो सकते हैं
इन्वेस्टिगेशन में सारी चीजें क्लियर हो जाएंगी। जो रिपोर्ट भेजी गई थी उसमें भ्रष्टाचार के कई एरियाज में और कई मुद्दों पे जो है जिक्र था। एक नेक्सस जो है किस प्रकार से जो है वो चल रहा था, जिसे हम लोगों ने पूरा फोड़ा भी था, पूरे नेक्सस को हम लोगों ने वर्कआउट भी किया था। उसी के आगे की कड़ी के उसमें कुछ कुछ चीजें थी, संवेदनशील प्रकृति के वो सारे मुद्दे हैं और उसमें जांच भी चल रही है। मुझे ऐसा लगता है कि उसी से तिल मिला के इस तरीके का
नहीं?
सर उसमें
सर
घिनौनी हरकत
ब्यूरोक्रेसी के लोग भी थे क्या?
जो आपने रिपोर्ट जो भेजी थी इसमें क्या कोई
क्या करोगे मानोगे?
उसमें ब्यूरोक्रेसी के लोग भी थे क्या?
पुलिस के अधिकारियों के भी नाम थे क्या?
हाँ, थे थे
पुलिस के अधिकारी।
क्या करके मानोगे?
नाम थे।
सर कंटेंट क्या है वीडियो का?
जांच किस स्तर पर हो रही है सर? कौन जांच कर रहा है? जो आपने रिपोर्ट भेजी है उसकी जांच किस स्तर पर हो रही है?
अब वो जांच उसमें की जा रही है, वो इन्वेस्टिगेशन में सारी चीजें हम लोग कंसिडर करेंगे।
नहीं, डी जी पी कार्यालय से हो रही है या
या विभाग से हो रही है।
मुख्यमंत्री कार्यालय को रिपोर्ट भेजी गई थी, उसमें
अच्छा वहां से हो रही है?
सर कंटेंट क्या था वीडियो का?
अच्छा, वीडियो में क्या कंटेंट था सर?
बंद करें।
क्या क्या
उसमें कोई पीछे से किसी लड़की की आवाज आ रही है और जो वीडियो है उसमें कोई लड़की मौजूद नहीं है, लेकिन पीछे से किसी की आवाज आ रही है और अलग तरीके की बात।
उसमें फोटो?